आज करनाल पहुंचे हर्याना के मुख्यमत्री मनुहलाल ने करोडो रुपे की विकास परियोजनाओं का उद्गाटन और शिला न्याज किया। उन्होंने प्रदेश के किशानों के लिए लाबकारी भावानतर भरपाई योजना की शुरुआत करनाल के घागर गाउं से की तथा एंडियाराई के शभागार में हर्याना भवन एम अन्य सन निर्मार कर्मकार कल्यार बोट द्वारा आयोजित स्रमिक जागलुकता सम्मान सम में पात्र स्रमिकों को सिलाई मशीन बविभाक की अनियोजनाओ के तहत चेक बित्रित किये मुख्यमंत्री ने आज सुबह पंचायद भवन परिसर से पीन परियोजनाओ के उधगाटन बच्छा परियोजनाओ का सिला ने आज किया जिसमें करीब 50 लाख रुपई की लाग से मदुबन में बने लड़कों के अबजरेशन हॉम 2 करोड 82 लाख रुपई की लागत से करनाल के 33 के 20 सब इस्टेशन का उधगाटन सामिल है इसी प्रकार मुख्यमंत्री ने करीब 35 करोड 83 लाख रुपई की लागत से बनने वाली कुझपुरा करनाल कैथल रोड हर्याना क्रशी विपरन बोड द्वारा करीब 1 करोड 21 लाख रुपई की लागत से बनने वाली कोयर गाउं से भुला खाल सा गाउं तक की शड़क बकरीब 1 करोड 36 लाख रुपई की लागत से बनने वाली कल्सवरा से नावियाबाद तक की शड़क करीब 1 करोड 55 लाख रुपई की लागत से बनने वाली अचन से मून गाउं की शड़क तथा करीब 1,98-लाक रूपई की लागज से नगर निगम परिशर में सीवरेज में एश्टीपी प्लांट ब 1,83-लाक रूपई की लागज से बनने वाली करनाल के सेक्टर 146 और 7 के बरसाती पानी की निकासी की पर योजनाव काथ से लान्यास किया इसके बाद मुख्यमंत्री NDRI के सभागार में हर्याना भवन एम अन्य सनिर्मान कर्मकार कल्यान बोर द्वारा आयोजित स्रमिक जागरुकता सम्मान समारों में बतोर मुख्यातिती सामिल हुए जिसमें उन्होंने पात्र स्रमिकों को सिलाई मशीन वब विभाग के अन्य योजनाओं के तहट चेक बितरित किये यहां उन्होंने हर्याना सरकार द्वारा स्रमिकों के लिए चलाई जा रही बिभिन कल्यान कारी योजनाओं का बखान करते हुए बताया कि पूरबरती सरकारों ने योजनाएं तो बना दी लेकिन उन्हें कभी लागू नहीं किया गया उनकी सरकार ने पिछली योजनाओं को लागू करने के साथ साथ नई योजनाएं भी जनता को समर पिती है उन्होंने कहा कि पहले स्रमिक कल्यान योजनाय केवल कागजों में थी अब इन्हें धरातल पर लागू किया गया है उन्होंने इस मौके पर भवन निर्मान में लगे स्रमिकों के बच्चों के लिए परदेश में एक स्किल अकैडमी बनाने की घोशना करते हुए कहा कि इस से उनके कारे में निपुनता आएगी कारीक्रम में जिले की 778 महलाओं को 11 करोड रुपए की रासी बब 500 सिलाई मशीने बित्रित की गई मुक्य मंत्री ने एक जनवरी से गरीब परिवारों को 20 रुपए लीटर सुद सर्शों का तेल बच्चीनी 13 रुपए किलो देने की भी बात कही प्रदेश का श्रमिक कैसे खुशाल हो इसकी बहुत सी योजनाएं हमरी सरकार की हैं और उन योजनाओं को किरियानित करने के लिए हमने इस परकार के कारकम जलानुसा रखे हैं आज करनाल जले की 748 बहनों को लगव 11 क्रोड रुपए की राशी ये वित्र की जा रही है और ऐसे 500 बहनों को सिलाई मशीन है ये दी जा रही है ताकि सिलाई मशीनों के माद्यम से अपने परिवार के रोजगार में वो और आगे बढ़ सकें और इस परकार की योजनाएं स हमारे जो डरीपरिवार हैं उनका क्ल्याण हो उनके बचों की पढ़ाई की रिष्टी से उनको स्किल्ड डूइल्मन की रिष्टी से ताकि उनको किस परकार से अपने रोजगार में सायता हो सके ऐसी बहुत सी और चल रही है अगे पत्रकारों से बादशीत में सोनी पत्मे मुख्यमंत्री ने आज ही करनाल के गांगर गाउं से प्रदेश के किसानों के लिए लाबकारी भावानतर भरपाई योजना की शुरुआत की इस योजना के तहत किसानों को ऐसी फसल जो मार्केट में लागस से कम मूले पर खरीदी जा रही है हर्याना सरकार द्वारा उचित मूले पर खरीदा जाएगा ताकि किसानों को हानी ना हो सके और इसके लिए प्रथम चरण में आलू, टमाटर, प्याज और गोबी को सामिल किया गया है किसानों की यह फसल हर्याना करशी विप्रण बोर्ट द्वारा खरीदी जाएगी इसका दिन हर्याना के किसान के लिए बहुत ही एक जिसको गनाची एक उपलबदी बरा ये दिन है हमने एक नई स्कीम शुरू की है जिसका नाम है भावांतर भरपाई योजना और चार सब्जियों के लिए ये योजना लागू की गई है आलू, प्याज, टमाटर और गोबी इसमें एक निश्यत मात्रा से अगर कम पैदा होता है उसकी भरपाई की जाएगी और एक निश्यत रेट जो उसका लागत का मूले होगा उससे कम अगर मार्केट का रेट होगा तो वो जो कम रेट है और लागत का मूले का जो अंतर है उसकी भरपाई की जाएगी ताकि किसान को कम से कम ये जो जोखिम है कि कभी के भी रेट बहुत कम हो जाता है और किसान को अपनी सब्जियां सड़कों पर फैकनी पड़ती है उसमें से एक उसकी निराशा दूर होगी और उसका एक लाव उसको मिलेगा कम से कम बोते समय शिनस्शित हो जाएगा भी इसका जो लागत है वो मुझे जरूर इसमें से मिल जाएगी लागत से उपर का जो लाव है उपिसान का अपना रहेगा और लागत से उपर भी कई बार तो बहुत अच्छा लाव किसान के मिलता है तो एक रिस्क फ्री जोमरेंं जोजना है उसमें हमनी यह किया है यह बहुत हँआ है लेकिन एक नई योजना यह नववर्ष से एक जनुरिस से लिए को फन्ड की ओर से रखा जाएगा और उसके जो परेणाम आएंगे उस परेणामों के बाद पर आज़ विचार खिया को राजी सरकार की ओर से दो दिन पहले उनके बैंक खाते में 50 लाक रुपए की आर्थिक सहायता दी जा चुकी है और सिग्र ही उनकी पतनी को नौकरी भी दी जाएगी